Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं meesho saree. तो मैंने ये meesho से साड़ी मंगाई है, तो आप ये देख सकते हैं कुछ इस तरह ये दिख रही है और ये पूरी ब्लैक कलर की है और इसमें रेड और येलो कलर के प्रिंट का बॉर्डर बना गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉर्डर दिया गया है यहाँ पे और बीच में छोटे-छोटे से स्टोन लगे हुए हैं। तो गाइस साड़ी बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल साड़ी है और बहुत ही सुंदर है और वो भी कम प्राइस में। तो आपको कम प्राइस में इतनी अच्छी साड़ी मिल रही है तो आप क्या बोलेंगे, वाओ ही बोलेंगे, बहुत अच्छी है। और इस प्राइस का रेट है फोर फिफ्टी की ये साड़ी है। गाइस बहुत ही ज़्यादा लुक आता है इसको पहनने पे। तो आप देख सकते हैं साइड में मैंने इसको ट्राई करके दिखाया है यहाँ पे। तो गाइस साड़ी बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही हल्की है और मैंने इसको दो तीन बार वॉश भी किया है तो इसका जो प्रिंट है वो बिल्कुल भी नहीं निकला है। और हाँ गाइस इसमें धागे की कढ़ाई नहीं है, आपको ऐसे देख से देखने से लग रहा होगा इसमें धागे की कढ़ाई है, बट इसमें धागे की कढ़ाई नहीं है, यहाँ पे ये प्रिंट दिया गया है। तो ये प्रिंट गाइस बिल्कुल भी ऐसे जाने वाला नहीं है, ऐसे आप इसको वॉश करेंगे तो सोचेंगे चला जाएगा, बिल्कुल भी नहीं जाएगा। और कपड़ा की गाइस बात करें तो कपड़ा इसका नेट है, नेट में मतलब कपड़ा बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन हाँ बहुत सॉफ्ट ईज़िली बन जाता है। बस क्या कहते हैं कि साड़ी बहुत ही अच्छे से ये बन जाती है। और गाइस आप देख सकते हैं मैंने इसको यहाँ पे ट्राई किया, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही, मुझे इतनी पसंद आई है और बहुत हल्की है, तो आप इसको घर पे पहन सकते हैं, नॉर्मल कहीं जाना है आपको तो ये पहन सकते हो, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगी। इसका जो प्रिंट है, जिसका लुक आता है ना गाइस, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप ये देख सकते हैं लेंथ वेंथ साड़ी की बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, कपड़ा भी इसका पूरा लंबा है, अच्छा है साड़ी का। और ब्लाउज़ का कपड़ा आप देख सकते हैं साइड में दिख रहा होगा। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है साड़ी। और प्राइस तो मैंने आपको बताया है, प्राइस फोर फिफ्टी की ये साड़ी है, तो फोर फिफ्टी में क्या ही मिलता है। तो गाइस ये देख सकते हैं ये इसका ब्लाउज़ है और ब्लाउज़ में आप देख सकते हैं रेड कलर के प्रिंट बने हुए गए हैं। तो मैंने ब्लाउज़ को यहाँ से बनवा लिया है। तो ब्लाउज़ मैंने कुछ इस तरह बनवाया है, पीछे डोरी वाला बनवाया है, ये बांधने वाला फ्लावर बन जाएगा पीछे। और साइड में आप देख सकते हो हुक लगा हुआ है नीचे, तो ये ऐसे हुक से आप इसको टक कर लीजिए और फिर पीछे फ्लावर बना दीजिए या ऐसे इसको छोड़ भी दीजिए तो चलेगा। और नेक आप इसका देख सकते हैं, नेक मैंने इसको पीछे वी शेप में दिया गया है। और इसकी जो आप पट्टी देख सकते हैं मैंने थोड़ी चौड़ी बनाई कि पीछे जो फ्लावर बनेगा बहुत ही अच्छा लुक आएगा। मैं आपको यहाँ पे ट्राई करके दिखाती हूँ। तो ये सब देख सकते हैं मैंने इसको अभी ऐसे ही कर लिया, काम चलाओ आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसको ऐसे बांध दिया है और मैं इसको फ्लावर बना दूँगी।
तो ये देख सकते हैं ऐसे करके मुझे ऐसे फ्लावर बना देंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस, इसका नेक देख सकते हैं एकदम राउंड में है और स्लीव मैंने इसकी नॉर्मली रखी है ऐसे। तो गाइस ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको फ्लावर बना के आपको दिखाया है। तो देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आ रहा है। तो आप अपने ऐसे ब्लाउज अपने मनपसंद सिलवा सकते हैं। मैं मुझे कुछ इस तरह सिलवाना था इसलिए मैंने इस तरह सिलवाया, आपको आइडिया दिया है कि आप ऐसे सिलवा सकते हैं। And thank you so much.